तो गाइस क्लास एट्थ नाइन्थ और इलेवेंथ का जो है एग्ज़ाम डेट मतलब आप लोग का जो सेकंड टर्म है वो कब से होगा? क्योंकि आप लोग बहुत ज़्यादा रिसेंटली पूछ रहे थे मेरे से कि भैया सेकंड टर्म का एग्ज़ाम होगा क्या या नहीं, क्योंकि शायद आप लोग को कहीं से पता चला था कि इसकी सेकंड टर्म एग्ज़ाम नहीं होगा। तो यार देखो आप लोग का सेकंड टर्म एग्ज़ाम होनी है और वो कब से होगा इसका भी डेट अनाउंस कर दिया गया है, ठीक है। सो आप लोग वीडियो को पूरा देखना, मैं वीडियो में आप लोगों को पूरी बतलाऊंगा, तो वीडियो यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। साथ ही आप लोग का सिलेबस, क्वेश्चन पैटर्न एंड चीज़ें जो भी चीज़ें हैं आप लोग को बता दिया जाएगा, ठीक है। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है एंड गाइस वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ यार लाइक कर ला एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आप लोग सेकंड टर्म का एग्जाम अच्छे से कर सको, क्योंकि आप लोग का सेकंड टर्म एग्जाम होना है, ठीक है। और आप लोग इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा ताकि आपके और फ्रेंड्स जो हैं वो इस मतलब जो आप लोग को डेट मिला है सेकंड टर्म एग्जाम का कब से कब तक होना है उसका, इस बीच में जो है आपके फ्रेंड्स अपनी तैयारी कर पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या बताया जा रहा है, सरकारी स्कूल सत्रह मई से चार जून तक में रहेगी छुट्टी, ठीक है। राज्य सरकारी मतलब यहाँ पे तो सरकारी स्कूल के बारे में बताया जा रहा है कि राज्य सरकार राज्य के सरकारी एवं सहायक सहायता प्राप्त अनु, अनुदानित स्कूलों में गर्मी की छुट्टी सत्रह मई से चार जून तक रहेंगी, ठीक है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा जा, द्वारा जारी आदेश के अनुसार पिछले साल दो नवंबर को जारी अधिसूचना के तहत सत्रह दिनों की गर्मी छुट्टी निर्धारित की गई है। स्कूल में होने वाले वार्षिक मूल्यांकन को देखते हुए इसे यथावत रखा गया। मतलब जो आप लोग का गर्मी छुट्टी है जो पिछले वर्ष नवंबर में जारी किया गया था नोटिफिकेशन स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की तरफ से कि सत्रह दिन का ही गर्मी छुट्टी रखना है, तो वही उसी को पालन किया कि मतलब वही चीज़ें यहाँ पे लागू हुई है, ठीक है। और आप लोग का जो है स्कूल में जो वार्षिक मूल्यांकन को देखते हुए इसे यथावत रखा गया। विभाग द्वारा बुधवार को जारी निर्देश के अनुसार राज्य के सरकारी एवं अनुदानित स्कूल में छः जून से सोलह जून तक में सोलह जून तक कक्षा एक सात के विद्यार्थियों का वार्षिक मूल्यांकन होगा। यानी कि जो आप लोग का मतलब कक्षा एक से लेकर सात तक के जो विद्यार्थी वार्षिक मूल्यांकन बोले तो उनका जैसे कि एग्जाम वगैरह हुआ होगा या फिर कुछ भी हुआ होगा तो उनको नेक्स्ट क्लास में प्रमोट करने के लिए जो भी चीज़ जो भी प्रोसेस होता है उनका वो चीज़ों को देखा जाएगा, ठीक है। वही जो है कक्षा आठवीं से ग्यारहवीं तक के विद्यार्थियों का सेकंड टर्म की परीक्षा जो है 16 जून से 30 जून तक प्रस्तावित है। इसे देखते हुए गर्मी छुट्टी की तिथियों को यथावत रखा गया। मतलब जो बोला जा रहा है कि आप लोग का जो गर्मी की छुट्टी है, जैसे कि आप लोग का गर्मी छुट्टी कब से कब तक है, सोलह छः से सोलह जून तक है, और सोलह जून के बाद यानी कि सोलह जून से यानी कि आप लोग का छुट्टी जिस दिन से ख़त्म हो रहा है उसी दिन से जो है कक्षा आठवीं, नौवीं एवं ग्यारहवीं की जो बोर्ड परीक्षा है वो कंडक्ट करा ली जाएगी। मतलब 16 जून से 30 जून के बीच में जो है आप लोग की परीक्षा कभी भी स्टार्ट कराई जा सकती है। इस बात का ध्यान रखिएगा कि 16 जून से 30 जून के बीच में कभी भी आप लोग की बोर्ड परीक्षा स्टार्ट हो सकती है। मतलब 17 जून से भी हो सकता है, 20 जून से भी स्टार्ट हो सकता है, 25 जून से भी स्टार्ट हो सकता है, मतलब कभी भी स्टार्ट कराई जा सकती है, ठीक है। तो मतलब आप लोग का जो डेट सोलह जून से तीस जून के बीच में आप लोगों का कभी भी एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। और आप लोग का रिजल्ट वगैरह कैसे बनेगा, अगर आप लोगों का कन्फ्यूजन है तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में, इसके लिए सेपरेट वीडियो बन जाएगी, ठीक है। रिजल्ट बनने का मतलब है कि कैसे कैसे बनेगा, सो सारे वो सारी चीज़ें बतला दूंगा, ठीक है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बतला सकते हो अगर आप लोग कोई कन्फ्यूजन है तो, ठीक है। एंड गाइस इसमें वीडियो में बात करते हैं सिलेबस का। तो आप लोग को जैसे कि सिलेबस अगर नहीं मिला है तो आप लोग गूगल में सर्च कीजिएगा जैक बोर्ड, ठीक है, jac board class, jac board जैसे कि class 11th हो गया, नाइन्थ हो गया, एट्थ हो गया, आप लोग सर्च कीजिएगा jac board class 11th second term, second term syllabus 2022, last में झारखंड लैब जरूर से लगा दीजिएगा, ठीक है। क्लास एट्थ वालों को सर्च करना होगा jac board class eighth second term syllabus 2022 Jharkhand lab. Ninth वालों को सर्च करना होगा jac board class 11th second term syllabus 2022 Jharkhand lab, last में लगाइएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग को आपके जो भी सब्जेक्ट्स का है वो सारा सिलेबस आपको सेकंड टर्म का मिल जाएगा। तो आप लोग अपने सेकंड टर्म का जो सिलेबस को जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा ताकि आप लोग को पढ़ने में कोई दिक्कत ना हो। और आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग बहुत ही जल्द मैं पढ़ाई स्टार्ट कराने वाला हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड गाइज आप लोग का रहा बात पैट क्वेश्चन पैटर्न का, तो क्वेश्चन पैटर्न का जो गाइज आप लोग का क्वेश्चन पैटर्न है वो आप लोग का सब्जेक्टिव होना, जैसा कि आपको ऑलरेडी पता है। आप लोग को सब्जेक्टिव यानी कि आप लोगों को इस बार, पिछला बार आप लोग को मतलब फर्स्ट टाइम आप लोगों ने ओ एम आर पे गोला गोला किया था, लेकिन इस बार ओ एम आर आपको नहीं दिया जाएगा। <coughs> सॉरी गाइस, इस बार आपको जो है कॉपी दिया जाएगा, उस कॉपी में आपको जो है अपना आंसर को लिखना होगा। आपको क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा, कॉपी दिया जाएगा, उस कॉपी में आपको रिटर्न लिखना होगा, ठीक है, पूरा लिखना होगा रिटर्न, ठीक है। और आप लोग का मॉडल पेपर गाइस, तो मॉडल पेपर आप लोग का जो है इस महीने का अंतिम अंतिम तक जारी, जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। अगर आप लोग की परीक्षा 16 जून या फिर 17 जून से स्टार्ट होगा तो आप लोग का जो मॉडल पर है इस मंथ के लास्ट में जारी कर दिया जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा या तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो मिलते हैं कैसे नेक्स्ट वीडियो में। एंड वीडियो को शेयर करना मत भूलना यार, ताकि आपके और भी फ्रेंड्स को सारी चीज़ें बातें पता चल पाए, ठीक है। तो चलो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video guys.